ओम शांति। यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। 22 फरवरी 2022 मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाप दादा संदली पर बैठे हैं और हम फरिश्ते बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाप दादा दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा बोले, aaj ki murli से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा, आज आपने हमें बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा, आज आपने मीठे बच्चे में ही कहा कि तुम सबको सच्ची गीता सुनाकर सुख देने वाले सच्चे सच्चे व्यास हो। तुम्हें अच्छी तरह पढ़कर सबको पढ़ाना है, सुख देना है। अब मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं कि मैं सब आत्माओं को सुख देती हूं। संगम पर जो स्वयं परम पिता परमात्मा शिव बाबा जो हमें सच्ची सच्ची गीता सुनाने आए हैं, तो वो जो मैं गीता सुनकर और सबको सुनाती हूं, मैं सच्चा सच्चा व्यास हूं। क्योंकि बाबा ने कहा है कि संगम पर मैं तुम्हें आया हूं ले जाने, और कैसे लेके जाऊंगा? जैसे तुम आए थे ना ऐसे ही ले जाऊंगा। कि जब परम धाम से तुम पवित्र आत्माएं उतरी थी और यहां पाठ बजाते बजाते मैली हो गई, अब तुम्हें मैं ले जाऊंगा साथ। अब ले जाऊंगा तो कैसे ले जाऊंगा, उसके लिए बाबा ने विधि बताई। अब जो विधि बाबा ने बताई कि बच्चे अपने को आत्मा समझ और उस परम पिता परमात्मा शिव बाबा अपने पिता को याद करना है। और जो शिव बाबा हमें सच्ची सच्ची गीता सुना रहे हैं, जो रोज बाबा हमें मुरली सुनाते हैं, उस मुरली को सुनकर ना अपने अंदर धारण करके और सच्चे सच्चे व्यास बनना, सबको सुख देने वाले। तो जो मैं मुरली बाबा मुझे जो ज्ञान अमृत पिलाते हैं वो मैं औरों को पिला रही हूं।
बाबा ने तो कहा है तुम्हें अच्छी तरह पढ़कर सबको पढ़ाना है। पहले मुझे धारण करना है कि स्वयं परमपिता परमात्मा आकर मुझ आत्माओं को रोज सवेरे अमृत वेले कितने वरदान देते हैं, कितनी मीठी मीठी रूह रिहान करते हैं, फिर मुझे ज्ञान अमृत मुरली सुनाते हैं और वो मुरली सुनकर और अपने अंदर धारण करके, अगर जब तक मैं उसको अपने अंदर धारण नहीं करूंगी तब तक मैं दूसरों को सुना नहीं पाऊंगी। मुझे वो अपने अंदर धारण करना है, पढ़नी है मुरली और फिर सबको पढ़ाना भी है और सुख देना है, भगवान का परिचय देना है और सब आत्माओं को मुझे सुख देना है कि मैं आत्मा सुख स्वरूप आत्मा हूं। मैं किसकी संतान हूं? सागर, सुख सागर की संतान, मास्टर सुख का सागर हूं। तो मैं सब आत्माओं को सुख दे रही हूं श्रीमत पर चलकर। दो दिन पहले, आज 22 तारीख है और लगभग 17 तारीख को मुझे लगता है मुझ आत्मा से किसी आत्मा को दुख पहुंचा हो, किसी वजह से भी दुख पहुंचा हो, तो मैं बाबा को कह रहा था कि बाबा मैंने किसी को दुख दिया है, जाने अनजाने में दिया है या कैसे दिया, दिया है दुख। तो बाबा से बहुत बातें हुई, तो बाबा से ही बोला कि बाबा उस आत्मा पर सुख की किरणें डालो। और मुझे अनुभव हो रहा था कि उस आत्मा पर सुख की किरणें जा रही हैं और वो आत्मा सुखी हो रही है। और बाबा से बहुत माफ़ी भी मांगी कि बाबा मेरी वजह से उसको दुख पहुंचा है, तो मैं दिल से, सच्चे दिल से बाबा उस आत्मा से माफ़ी मांगती हूँ। और मुझे अनुभव हुआ कि उस आत्मा ने मुझे माफ़ किया। तो इसलिए जाने अनजाने में कभी भी किसको दुख नहीं देना, क्योंकि बाबा कई बार कहता है दुख दोगे तो दुखी होके मरोगे, तो इसलिए सबको सुख ही देना है। फिर बाबा आज आपने प्रश्न में पूछा सबसे ऊंची मंजिल कौन सी है जिस पर पहुंचने का तुम पुरुषार्थ करते हो?
अब बाबा कई बार तो कह रहा है कि पुरुषार्थ में कोई ऊंची मंजिल नहीं है। बाबा कभी बड़े आराम से पुरुषार्थ को कहता है और कह रहा है बाबा आज सबसे ऊंची मंजिल कौन सी है जिस पर पहुंचने का तुम पुरुषार्थ करते हो। बाबा आपने बताया कि जो सबसे ऊंची मंजिल है ना, वो अपने को अशरीरी समझना, इस देह अभिमान पर जीत पानी है। यही सबसे ऊंची मंजिल है कि मैं अपने को आत्मा समझूं और मैं आत्मा इस देह में बस कार्य के लिए आऊं और फिर मैं उड़ जाऊं। जितनी देर मुझे इस देह से कार्य लेना तो मैं आऊं और फिर उड़ जाऊं परमधाम। इस देह अभिमान पर ही मुझे जीत पानी है कि मैं आत्मा हूं या ये मेरे ऑर्गन्स हैं और मेरे ऑर्डर के हिसाब से चलते हैं, और जब मैं चाहूं इससे निकलकर और परमधाम में बस सारा दिन यही प्रैक्टिस करनी है कि मैं आत्मा ज्योति बिंदु परमधाम में, फिर इस देह में आई, कार्य किया बाबा के साथ मिलकर और फिर वापस। बाबा कहता है यही सबसे ऊंची मंजिल है। बाबा ने कहा सबसे बड़ा दुश्मन ये देह अभिमान है, मुझे इसी पर जीत पानी है। अपने दुश्मन पर कहते हैं ना जीत पानी है, तो कौन से दुश्मन? ये देह अभिमान का दुश्मन। बाबा तो कहता है ना रावण पर जीत पानी है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार सबसे बड़ा दुश्मन। बाबा कई बार मुरलियों में कहता है ये जो देह अभिमान है ये सबसे बड़ा दुश्मन है और मुझे इस पर जीत पानी है। बाबा कहता है ऐसा पुरुषार्थ करना है जो अंत में बाप के सिवाय कोई याद ना आए। तो मैं आत्मा चेक करूं कि मेरा ऐसा पुरुषार्थ है। बाबा मुरलियों में कहते हैं ना अंतमति सो गति, तो अंतमति सो गति कब होगी? जब मेरी प्रैक्टिस अभी से होगी कि सारा दिन मुझे बाबा याद है, चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते हर कर्म करते हुए बाबा साथ है, मैं बाबा की छत्र छाया के नीचे हूं। अगर मैं बाबा की याद में हूं और बाबा की छत्र छाया में रहकर हर काम करती हूं तो अंतमति सो गति बहुत अच्छी होगी मेरी। क्योंकि अब ये जो शरीर है ना, ये छोड़कर कहाँ जाना है? बाबा के पास जाना है और बाबा ही साथ ले जाएंगे। तो बाबा ने कहा यह शरीर भी याद ना रहे, यही मेहनत करनी है कि मैं कौन हूं, आत्मा हूं, मैं देह हूं ही नहीं। तो सारा दिन प्रैक्टिस करनी है, आत्मा हूं, आत्मा हूं, आत्मा हूं। जैसे ब्रह्मा बाबा ने कितनी डायरियां कितनी दीवारों पे लिख दिया, यशोदा आत्मा है, नारायण आत्मा है, सब आत्मा है। तो ऐसे मैं भी हर एक को आत्मा देखूं और अपने को भी आत्मा समझूं।
फिर बाबा ने आज गीत चलाया, इस पाप की दुनिया से कहीं दूर ले चल बाबा। बाबा कहते हैं जीव आत्मा या बच्चे अब समझते हैं दिल में कि अभी हमको बाबा लेकर जाएंगे। कहाँ लेकर जाएंगे? क्योंकि बाबा कहाँ लेकर चलते हैं? बाबा तो हमें आए हैं परम धाम से, यहाँ नीचे आए हैं हम बच्चों को अपने साथ ले जाने। अब हम बाबा के साथ जाएंगे और फिर वहां से कहाँ आएंगे? पुण्य आत्मा बनकर नई सृष्टि पर आएंगे, जहां स्वर्ग जिसको बोलते हैं, जहां सारी पुण्य आत्माएं होंगी। फिर वहां बाबा हमें भेज देंगे स्वर्ग में, सतयुग में, जहां हम 21 जन्म कितने सुखी होंगे, कितने आनंद में होंगे। लेकिन कब? जब इस समय मैं पुरुषार्थ करूं, बाबा की श्रीमत पर चलूं, बाबा का हर कहना मानूं और मैं अपने को आत्मा समझूं और पूरा पूरा पावन बनकर बाबा मुझे साथ ले जाएंगे। और फिर मैं कहाँ उतरूंगी? नई दुनिया सतयुग में। बाबा ने कहा यहाँ तो श्रेष्ठ और भ्रष्ट अक्षर निकले हैं ना, जरूर जीव आत्माओं को ही कहेंगे। सुख व दुख जब शरीर में है तभी तो भोगा जाता है। जब आत्मा शरीर में होती है ना तब दुख और सुख होते हैं और तभी भोगते हैं। सारे हिसाब किताब चुकतू कब होते हैं? जब आत्मा शरीर में आती है। क्योंकि बच्चे तो जानते हैं कि अब बाबा आया है, और बाबा का नाम क्या है? हमेशा बाबा को क्या कहते हैं? शिव बाबा, शिव है। और हमारा नाम क्या है? बाबा ने कहा शालिग्राम। बाबा ने कहा शिव के मंदिर में भी ना शालिग्रामों को क्या करते हैं, उनकी भी पूजा होती है, क्योंकि बाबा ने ही समझाया था, एक है रुद्र ज्ञान यज्ञ और दूसरा है रुद्र यज्ञ। फिर बाबा ने आज बनारस के ब्राह्मण पंडितों के लिए कहते हैं, बाबा ने कहा उसमें खास बनारस के जो ब्राह्मण पंडितों को बुलाते हैं जो रुद्र यज्ञ की पूजा के लिए। और जब बनारस में बाबा ने कहा बनारस ही जो ना शिव के रहने के लिए अनेक मंदिर है, जो सबसे ज्यादा शिव के मंदिर कहाँ है? बनारस में है, जिसको क्या कहते थे? शिव काशी भी कहते थे। बाबा ने कहा असली नाम तो उनका काशी था, बनारस तो बाद में रखा, अंग्रेज जब आए तब उनका नाम बनारस रखा, फिर वाराणसी भी रखा। बाबा ने कहा भक्ति मार्ग में ना आत्मा और परमात्मा का ज्ञान ही नहीं है, पूजा दोनों की अलग अलग करते हैं। एक बड़ा शिवलिंग बनाते हैं, बाकी छोटे छोटे शालिग्राम अनेक बनाते हैं। तो हमारी पूजा कैसे होती है? शालिग्राम में। फिर बाबा ने बीच में पूछा कि बच्चे तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? बाबा ने कहा जो सियाने बच्चे हैं ना वो कहेंगे देह अभिमान सबसे बड़ा दुश्मन है, जिससे ही काम की उत्पत्ति होती है। तो बाबा बार बार कह रहे हैं जो ये देह अभिमान जो सबसे बड़ा दुश्मन है ना, इस पर जीत पानी है। और देह अभिमान से जीत नहीं पाएंगे तो और नीचे गिरते चले जाएंगे।
बाबा ने कहा देह अभिमान को जीतने में सबसे मुश्किल होती है, देही अभिमानी बनने में ही मेहनत है। बाबा ने ऊपर भी कहा, फिर बीच में बाबा ने यही कहा कि देही अभिमानी बनने में ही मेहनत है। तो मैं आत्मा कितनी मेहनत कर रही हूँ। बाबा ने कहा तुम जन्म जन्मांतर से तो तुम देह के संबंध में ही चलते आए हो। बाबा ने कहा फिर अब जानते भी हैं कि जो आत्मा है ना बरोबर, कि मैं आत्मा अविनाशी हूँ, ये भी जानती हूँ कि मैं आत्मा अविनाशी हूँ, शरीर तो यहीं खत्म हो जाएगा, पांच तत्वों का पांच तत्वों में मिल जाएगा। बाबा ने कहा जिसके आधार पर ना ये शरीर चलता है, जो रिलीजियस माइंडेड है ना, वो समझते हैं कि हम आत्मा है, देह नहीं है, क्योंकि आत्मा का नाम तो एक ही रहता है कि आत्मा, और देह के नाम बदलते हैं। तो मैं आत्मा हूं और मैं आत्मा कितनी बार इस देह में आई हूं और हर बार देह के नाम बदले हैं। अब मुझे बस अपने को आत्मा समझना है, क्योंकि आत्मा ये एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। बाबा ने कहा हमको बाप कहते हैं, तुमको चलना है पुण्य आत्माओं की दुनिया में। तो मैं आत्मा पुण्य आत्माओं की दुनिया में कब जाऊंगी? बाबा ने कहा ये है पाप आत्माओं की दुनिया, और कहाँ ले जाने के लिए आए हैं बाबा? हमें पुण्य आत्माओं की दुनिया में। तो कितना हमें पुरुषार्थ करना है। फिर बाबा ने आज कहा, बाबा ने आज कहा कि कभी ना अपने को मियाँ मिट्ठू नहीं समझना। तो मैं आत्मा अपने को मियाँ मिट्ठू तो नहीं समझती, श्रीमत पर चलती हूँ, सदा बाबा की जो श्रीमत है उस पर चलना मुझे, कि मैं जितना श्रीमत पर चलूंगी ना उतना ऊंच पद पाऊंगी। बाबा ने कहा अपने से पूछो तो जैसे यह ब्रह्मा सरस्वती श्रीमत पर चलते, हम ऐसे चल रहे हैं। अब अपने आप से पूछना है कि जैसे ब्रह्मा बाबा और मम्मा श्रीमत पर चले, क्या मैं ऐसे चलती हूँ? पढ़कर औरों को भी पढ़ाती हूँ, पढ़ाती हूँ, जैसे ब्रह्मा बाबा ने और मम्मा ने सर्विस करी ऐसे मैं भी सर्विस कर रही हूँ। बाबा ने कहा क्योंकि तुम कौन हो? सच्ची सच्ची गीता सुनाने वाले व्यास हो। कितना बड़ा टाइटल दे दिया हम। तो मैं आत्मा इस टाइटल के लायक हूं कि मैं औरों को सच्ची सच्ची गीता सुना रही हूं? क्योंकि बाबा ने तो कह दिया तुम इस समय कौन हो? सुखदेव के बच्चे, सुख देने वाले व्यास हो। क्योंकि सुखदेव कौन है? शिव बाबा, गीता का भगवान है, और तुम उनके बच्चे व्यास हो, कथा सुनाने वाले। ओ मीठे बाबा, बाबा हमें कितना ऊंचा उठा रहा है, तो मैं कितना बाबा की श्रीमत पर चल के बाबा की सच्ची सच्ची गीता सबको सुनाती हूँ। बाबा ने कहा अब तो घर के बाहर भी लिख दो, एक सेकंड में जीवन मुक्ति मिल सकती है, जनक मिसल 21 जन्मों के लिए एक सेकंड में तुम विश्व के मालिक बन सकते हो। विश्व के मालिक तो जरूर देवता ही बनेंगे ना। तो बाबा ने कहा लिखो अपने घर के आगे, जो सेंटर्स हैं उनके आगे लिखो और जो भी आत्मा है उनको समझाओ। बाबा ने कहा बहुत चतुराई से समझाना है, अपने को भी बचाना है, तोड़ भी निभाने के लिए बड़ी कोशिश करनी है। बाबा ने कहा माताएं समझती हैं हम पति को भी साथ ले चलें सेवा करने के लिए, उनको भी ज्ञान दें, हमारा फर्ज है उन्हों को भी समझाना। बाबा ने कहा पवित्रता तो बहुत अच्छी है ना, क्योंकि बाबा खुद कहते हैं काम महाशत्रु है, इनको जीतो। तो मैं आत्मा कितना जीती हूं, क्योंकि मुझे याद करो। बाबा तो यही कहते हैं कि मुझे याद करो तो मैं तुमको स्वर्ग का मालिक बना दूंगा। ऐसी बच्चियां हैं जो पति को समझा कर ले आती हैं, ऐसी ऐसी भी बच्चियां हैं जो बंधेलियां थी लेकिन उन्होंने अपने पति को समझा के भी लेके आया। बाबा ने कहा बंधेलियों का भी पार्ट है, अबलाओं पर भी अत्याचार होते हैं। तो अभी तो मैं आत्मा कितनी खुश नसीब हूं, मेरे पर कोई अत्याचार नहीं हो रहे, मुझे बाबा कितने प्यार से मिल गया। बाबा ने कहा यह शास्त्रों में गायन है कामेशु क्रोधेशु, कोई नई बात नहीं है, लेकिन तुमको तो 21 जन्मों का वर्षा मिलता है, इसलिए थोड़ा कुछ सहन तो करना ही पड़ेगा। अगर 21 जन्मों का वर्षा मिल रहा है, अगर उसके लिए थोड़ा सहन करना पड़े तो बाबा कहते हैं करो। बाबा ने कहा योग बल से ही अपने सब बंधनों को काट बंधन मुक्त होना है, किसी में भी मोह नहीं रखना है। अब किसी में मोह नहीं रखना, मोह दुख देता है। बाबा ने कहा जो भी ईश्वरीय डायरेक्शन मिलते हैं ना उन पर पूरा पूरा चलना है। जो बाबा की श्रीमत है मैं उस पर पूरा पूरा चल रही हूँ, अच्छी तरह से पढ़ना और पढ़ाना। आज बाबा बार बार कहने खुद भी पढ़ना है और औरों को भी पढ़ाना, और मियाँ मिट्ठू नहीं बनना। फिर आज बाबा ने वरदान दिया। बाबा ने कहा स्मृति सो समर्थी स्वरूप भव। बाप के प्यार की पालना द्वारा सहज योगी जीवन बनाने वाले स्मृति सो समर्थी स्वरूप भव। बाबा ने कहा सारे जो विश्व की आत्माएं हैं ना, वो परमात्मा को ये तो कहती हैं कि वो हमारा पिता है, लेकिन पालना और पढ़ाई के पात्र नहीं बनती। ये तो सब कहते हैं कि भगवान हमारा पिता है, लेकिन कहने के बाद भी पालना और पढ़ाई के पात्र नहीं बनती। हमने कहा जो सारे कल्प में आप थोड़ी सी आत्मा हो, पूरे कल्प में संगम पर ही बाबा के साथ हम मिलते हैं। बाबा ने कहा सारे कल्प में तुम जो है ना थोड़ी सी आत्मा हो, अभी इस भाग्य के पात्र बनती हो। संगम पर स्वयं परमात्मा हम आत्माओं को चुनते हैं। 800 करोड़ आत्माओं में से मैं कितनी भाग्यशाली आत्मा हूँ कि जो मुझे भगवान ने चुना, मुझे भगवान ने पहचान लिया और मैं भगवान को पहचान ली और भगवान की पालना और पढ़ाई के पात्र बन गई। तो बाबा ने कहा तो इस पालना का प्रैक्टिकल स्वरूप क्या है? सहज योगी जीवन। जो भगवान से मुझे पालना मिल रही है और जो बाबा ने मुझे श्रीमत दी है, तो मेरा कितना जीवन सहज हो गया है। क्या मैं अभी भी कहीं इधर उधर भटक तो नहीं रही? क्योंकि भगवान मिल गया, बाबा मिल गया, तो मेरा सहज योगी जीवन हो गया। क्योंकि बाप ना स्वयं शिव बाबा बाप बच्चों की कोई भी मुश्किल बात देख नहीं सकते। लौकिक में भी देखो, कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को देखते हैं कि ये मुश्किल में पड़े, फौरन साथ देते हैं। तो ये शिव बाबा परमात्मा हम आत्माओं हम बच्चों की कोई भी मुश्किल नहीं देखते। बाबा ने कहा बच्चे खुद ही ना सोच सोच कर मुश्किल बना देते हैं। मतलब बाबा तो देखते नहीं है, बाबा तो कितनी आसान तरीका बताता है, और बाबा कहते हैं बच्चे ही ना सोच सोच के मुश्किल बना देते हैं। बाबा ने कहा लेकिन स्मृति स्वरूप के संस्कारों को इमर्ज करो तो समर्थी आ जाएगी। तो सारा दिन मुझे अपने पुराने संस्कारों को छोड़, जो, जो पुराने अनादि के संस्कार, आदि के संस्कार हैं, उनको बार बार स्मृति मिला कि मैं कौन थी, मैं आत्मा परम धाम में रहने वाली, मैं स्वर्ग में 21 जन्म तक कितना सुख हुआ। जब वो संस्कार आएंगे ना स्वरूप में, तो बाकी उससे संस्कारों से क्या होगा, हमारे अंदर शक्ति भी आ जाएगी। फिर बाबा ने आज स्लोगन में कहा सदा निश्चिंत स्थिति का अनुभव करना है तो आत्म चिंतन और परमात्म चिंतन करो। अगर सदा निश्चिंत रहना है, बेफिक्र बादशाह बनना है, तो सारा दिन क्या करना है कि मैं आत्मा हूं, आत्मा का चिंतन करना है और परम धाम में परमात्मा के साथ रह के परमात्मा का चिंतन करना। फिर इस देह में आई तो भी परमात्मा का चिंतन करना। भाई ये दो ही चिंतन चलते रहे। मैं आत्मा इस देह में आई, परमपिता परमात्मा शिव बाबा मेरे साथ हैं, काम किया, फिर मैं आत्मा परम धाम। तो सदा निश्चिंत रहेंगे। ओम शांति। अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व में फैल रही हैं। सारा विश्व सतो प्रधान होता जा रहा है और मैं फरिश्ता बाप दादा के साथ सूक्ष्म वतन में बाप दादा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ।
ओम शांति, ओम शांति। आज सारा दिन यही प्रैक्टिस करनी है कि मैं आत्मा हूँ, सुख स्वरूप हूँ, सबको सुख देने वाली हूँ, खुद भी पढ़ती हूँ और औरों को भी पढ़ाती हूँ। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।